विश्व में चल रहे युद्धू में एक बड़ा बद्दा जी देखने को में रहा है कि अभी युद्धिक जमीन से ज्यादा हवाई हो चुका है गोला गिराने से लेकर बंग और मुसाइल दागने तक के काम ड्रोन बहुत प्रभावशाली तरीके से कर रहे है ये ड्रोन कई तरह के हैं सभी के अलग अलग शमता और खासियत है रूस युकरेन के बीचल रहे युद्ध में तो रूस के पास युकरेन की तुलना में काफी बहतरी ड्रोन है यही वज़ा है कि रूस का एयर डिफेंस भी युकरेन की तुलना में मजबूत है यूकरेन के पास वो ऐसे भी अपना ज्यादा कुछ नहीं है वे पहले से ही अमारीके मदद और अमारीके हत्यारों के भरों से युद्ध लड़ रहा है जब तक अमारीका उसे हत्यार दे रहा है तब तक यूकरेन भूने खर्च कर रहा है जिस दिन हथियार खत्म होंगे या जब अमेरिका हथियार देना बंद कर देगा उसके बाद यूकरिन के पास रूस का मुकाबला करने के लिए कोई बहुत आधिलिक हथियार भी नहीं है और रूस तो हत्यारों के मामले में यूक्रेन के मददगार अमारिका को भी टक्कर देता है कई रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि रूस के पास अमेरिकी हत्यारों के मुकाबले बहत्रिन टैंक, मिसाइल और ड्रोन है अब रूस का एक और नया ड्रोन सामने आया है। रूस के स्ने ड्रोन का नाम क्यूब लोट्रिंग योशन है। इसे जाला KYEB, UAV, KUB, BLA के नाम से भी जाना जाता है। ज्यादतर इसे क्यूब कहा जाता है। ये नया ड्रोन यूक्रेन के लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं ह तो पहली बात तो ये कि ये दुश्मन के ठिकानों पर एक बार में ग्रोपे स्ट्राइक कर सकता है इस ड्रोन के बारे में दिगदर जुरूसी रक्षा कंपनी रोस्टेक ने अपने टैलीग्राम चैनल पर खुलासा किया है आपको बता दे कि इसी रोस्टेक कंपनी के एक साहय कंपनी ही क्यूब डोन के निर्माता है बात करते हैं क्यूब डोन की खासियत की तो रोस्टेक ने ये भी खुलासा किया कि क्यूब एक वर्सिटाइब यानि बहु मुख्य डोन है कि तुरंद हमला कर सकता है और कुछ करबड होने पर हमले के लिए सफिक समय का इंतिजार भी कर सकता है क्यूब अपने विस्पोटक या एक्स्क्लोजिव चार्ज को बहुत सफिक तरीके से डिलिवर करता है इसके ये खासे के शरीशी हथियार के खजाने में एक दुर्जय हथियार बनाती है रोस्टेक ने बताया कि क्यूब के वारहेट को टी अंटी से डेड़ गुना ज्यादा शक्तिशालिव इस फोटक का इस्तमाल कर बनाया गया है ये दुश्मन के डिफेंस को बेहसर करने के लिए डिजाइन किया गया है इसका इस्तमाल युक्रेणी एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम, रडार स्टेशनों और सेना को निशाना बनाने के लिए बड़े पैमाने पर किया गया है युद्ध के शुरुआत से ही रूस ने सेक्डो ड्रोन तैनात किये हैं और उसके ड्रोन का प्रदर्शन भी बहतरी रहा है रोस्टेक के माने तो हजारों क्यूब ड्रोन बनाय जा चुके हैं और उसी सेना को उनकी सप्लाइ भी हो चुकी है इन ड्रोन की कम्यों को सुधारने के लिए यूकरिन में युद धिलर रहे साने को से फीडबैक भी लिया गया क्यूब ड्रोन टेलनेस डिजाइन के साथ बनाया गया है इसका वज़न 15 किलोग्राम है दुश्मनों के लिए इसका पता लगाना बड़ा चालेंज है इस ड्रोन को सीक्रिट तरीके से भी लॉंच किया जा सकता है हलांकि इसकी भी सीमाएं हैं बात करें इसके लिमिटेशन की तो इसकी सबसे बड़ी खामी इसकी उड़ानब्धी है ये लगबग 30 मिलर तक के उड़ने में सक्षम है इसकी पेलोड ख्षम्ता भी अधिक्तन 3 किलोग्राम विस्पो तक ले जाने की है इसमें ऑप्टिकल सर्विलांस और टार्गेटिंग सिस्टम नहीं है इस सीमाओं के बाद भी क्यूब रूस की सनर रणीती का एक महतुपोन हिस्सा है और इसके ख्षम्ता को बढ़ाने के लिए इसे अपड़ेट भी किया जा रहा है